Hello cricket lovers, Australia versus New Zealand final बहुत बड़ा match है, फाइनल है T20 world cup का। ऑस्ट्रेलिया क्या बड़ा मुकाबला जीत कर आई है और न्यूजीलैंड, दोनों ही टीमें चेज़ करके जीत के आई हैं। और यहाँ कौन चेज़ करेगा? क्या पहले बल्लेबाजी करके भी दुबई में मैच जीता जा सकता है? हाँ, परंतु आपको कुछ बहुत बड़ी अनहोनी करनी पड़ेगी, आपको लगाना पड़ेगा 200, तभी आप यहाँ जीत सकते हो। कम से भी कम अगर यहाँ का जो हाई स्कोर है वो पाकिस्तान ने 176 बनाया था सेमीफाइनल टू में, परंतु ऑस्ट्रेलिया ने वो भी चेज़ कर दिया स्टार्टिंग में गड़बड़ी होने के बावजूद भी। ड्यू आई थी परंतु वहाँ पर वो कुछ लास्ट के मिनटों में आई थी, परंतु यहाँ पर ड्यू फैक्टर होगा फाइनल वाले दिन, परंतु इतना ज़्यादा नहीं होगा, परंतु कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज होगी जो कि पहले बल्लेबाजी करेगी। तो यहाँ पर फाइनल में नर्व्स भी होते हैं और चेज़ करना, फाइनल में चेज़ करना कहीं ना कहीं मुश्किल होता है। तो जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी उसको कम से भी कम 180 का स्कोर लगाना पड़ेगा और दोनों ही टीमें चेज़ में जलवा दिखा के आई हैं। तो जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी वो ये ना सोचे कि वो फंस गए, मैच ही गया उनके हाथ से। तो कहीं ना कहीं ये मोमेंटम का भी गेम रहेगा। दोनों ही टीमों ने क्या ज़बरदस्त चीज़ किया यहाँ पर। और न्यूजीलैंड के लिए एक थोड़ी सी बुरी खबर कि डेवॉन कॉनवे इंजर्ड हैं और वर्ल्ड कप से बाहर हैं और शायद आने वाले सीरीज़ भी वो ना खेल पाएँ, परंतु फाइनल में उनकी जगह कौन आएगा, ये सबसे बड़ा सेटबैक होता है कि आपकी टीम सेम 11 जा रही है, परंतु एक मैच में कुछ ऐसी गड़बड़ होती है कि आपकी टीम में जो मेन खिलाड़ी थे डेवॉन कॉनवे, उन्होंने भी काफ़ी अच्छे बल्लेबाजी की थी और पार्टनरशिप लगाई थी उन्होंने मिशेल के साथ। तो यहाँ पर न्यूजीलैंड के लिए एक सबसे बड़ा सेटबैक हो सकता है, परंतु उनकी जगह कौन आएगा ये जानने के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें। तो दोनों ही टीमों के टॉप प्लेयर्स पहले मैं आपको बता दूं। पहले बात करते हैं मार्टिन गप्टिल। मार्टिन गप्टिल सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया को पसंद करते हैं और वो इस वर्ल्ड कप में शतक लगा, सॉरी 93 लगा चुके हैं और उनकी जो स्ट्राइक रेट है 135 की है, परंतु वो दिखने में आपको 135 लग रही है, परंतु जैसे ही वो 50 का आंकड़ा पार करते हैं, यानी शुरू के जैसे पावर प्ले खत्म होने वाला होता है, तो न्यूजीलैंड की टीम को सबसे बड़ा स्कोर लगा सकते हैं। अगर न्यूजीलैंड की टीम की पहले बल्लेबाजी आती है, उनको बड़ा स्कोर खड़ा करना है, तो उसमें सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है वो रहेगी मार्टिन गप्टिल की। और जो उनकी जोड़ीदार है मिशेल, वो भी काफ़ी ज़बरदस्त हैं, पेसर्स को तो बहुत अच्छा खेलते हैं और उनके पास सहजता है, पेशेंस है, तो कहीं मैच फंसता है तो मिशेल मैच निकाल के लेके जा सकते हैं, उन्होंने दिखा दिया। परंतु न्यूजीलैंड की जो टीम है ना वो पेस को बहुत पसंद करती है, तो केन विलियमसन भी काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करते हुए दिख सकते हैं। T20 world cup में इतना खास प्रदर्शन नहीं किया, परंतु केन विलियमसन पर काफ़ी निगाह बनाकर आप रखना, वो बहुत अच्छा कर सकते हैं। गेंदबाजी में अगर बात करें न्यूजीलैंड के, जो इनके टॉप विकेट है वो है ट्रेंट बोल्ट, 12 विकेट ले चुके हैं और दूसरे नंबर पर है सोडी, 9 विकेट वो लेकर जा चुके हैं। तो आप समझ सकते हो कि ये दोनों गेंदबाज है ना वो की प्लेयर है। जो दुबई के पीछे वहाँ पर आपको दिखेगा हल्का सा बॉल स्टार्टिंग में इतना ज़्यादा बल्ले पर नहीं आएगा, परंतु आपको अगर वहाँ पर टिके रहना है तो वहाँ पर आपका जो बोल्ट है शुरुआत में ऑस्ट्रेलिया को झटके दे, शाहीन अफरीदी जैसी स्ट्रेटेजी बनाकर आएंगे और ऑस्ट्रेलिया इस चीज़ के लिए प्रिपेयर जरूर रहेगा, क्योंकि लेफ्ट इंच को ज़रूर दिक्कत करते हैं। परंतु जो उनके वन डाउन बैट्समैन मिचेल मार्श वो भी अच्छा करते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया की बल्लेबाजी की बात करते हैं, उनके लिए सबसे बड़ा जो पॉजिटिव है वो उनके जो स्टार हैं डेविड वार्नर, तो उनका कौन फैन नहीं है। उनकी जो फ्रेंचाइजी है उन्होंने उनको टीम से निकाल दिया, उनको मैच नहीं खिलाया, पता नहीं उनके साथ कैसा सलूक किया, परंतु डेविड वार्नर ने ऑस्ट्रेलिया के लिए क्या ज़बरदस्त है, उनकी आप एवरेज देखिए, मैच विनिंग नॉक खेली उन्होंने उनचास रन की, हालांकि बैट लगी तरीके से वो आउट हो गए, परंतु जो उनकी बल्लेबाजी है उन्होंने सबको शॉक कर दिया और उन्होंने अपनी क्लास दिखाई है, कमबैक दिखाया, कमबैक कैसे करते हैं। और अगर न्यूजीलैंड को किसी भी हालत में अगर ये मैच निकालना है ना या फिर इंटरेस्टिंग बनाना है तो आपको डेविड वार्नर का विकेट निकालना ही पड़ेगा। अगर डेविड वार्नर नहीं आउट हुए तो वन साइडेडली ऑस्ट्रेलिया ये मैच निकाल के लेके जा सकती है। परंतु उनके साथ जो है एरोन फिंच, वो धीरे खेलने वालों में से नहीं है। आपने उनका देख लिया होगा लीग स्टेजेस में, जो फिंच हैं उनको भी पेस बहुत पसंद है, उनको बस मोमेंटम चाहिए होता है कि शुरुआत में विकेट ना दें, और फिंच अगर टिक जाए तो वो उनका हाई स्कोर देख के आप बता सकते हो कि फिंच कितने खतरनाक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि स्मिथ और मैक्सवेल जो नॉकआउट्स हैं उसमें इतना अच्छा नहीं चले, परंतु ये माइटी ऑस्ट्रेलिया है, नॉकआउट कैसे खेले जाते हैं, फाइनल कैसे जीता जाता है। और 2010 में ये खेले थे इंग्लैंड के खिलाफ, वहाँ पर इनको काफ़ी निराशा लगी थी, परंतु यहाँ एक्सपेक्टेशन है कि टूर्नामेंट लेकर जा सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया की गेंदबाजी की बात करते हैं, ऑस्ट्रेलिया की गेंदबाजी में अगर देखें तो जंपा सबसे ज़बरदस्त बारह तेरह विकेट लेके जा चुके हैं और आठ नौ विकेट हैं मिचेल स्टार्क के। तो मिचेल स्टार्क लास्ट मैच में उस रिदम में नहीं आए, फ़खर जमान ने उनको बहुत बड़े बड़े हिट लगाए, तो इससे बच के रहना होगा ऑस्ट्रेलिया की टीम को। और मिचेल स्टार्क को शुरुआत में गप्टिल के विकेट निकालने होंगे, क्योंकि गप्टिल को ऑफ स्टंप पर बहुत बॉल पसंद है और बैट के नीचे बॉल बहुत शानदार उनकी अच्छी आती है, तो उनको थोड़ा सा संभल के खेलना पड़ेगा। और ऑस्ट्रेलिया के जो सबसे बड़े की प्लेयर मैंने आपको बता दिए, बल्लेबाजी में उनके टॉप थ्री और उनका जो मिडिल ऑर्डर है उन्होंने भी अच्छा स्कोर किया। मैथ्यू वेड तो भाई क्या पता फाइनल में और बड़ा सरप्राइज लेकर आ रहे हो। इसके बाद बात करते हैं दोनों ही टीमें क्या प्लेइंग इलेवन जा सकती हैं और क्या डिफरेंट कर सकते हैं दोनों टीमें। तो न्यूजीलैंड की टीम आपकी जाएगी, एक चेंज करेंगे वो उनकी टीम में होगा कौन, टिम साइफर्ट आएंगे। तो टिम साइफर्ट के आने से टीम में मजबूती तो आएगी, परंतु टिम साइफर्ट भी ओपनिंग बैट्समैन है। मिडिल ऑर्डर में क्या तेज बना पाएंगे रन, ये देखना दिलचस्प रहेगा। गप्टिल और मिशेल ओपनिंग करेंगे, केन विलियमसन, फिर आपको Tim Seifert, Glenn Phillips, James Neesham, Mitchell Santner और फिर आपके Adam Milne, Tim Southee, Ish Sodhi, Trent Boult. ये आपकी है न्यूजीलैंड की टीम। अब ऑस्ट्रेलिया की बता दूं आपको मैं, तो ऑस्ट्रेलिया के David Warner, Aaron Finch, Mitchell Marsh, Steven Smith, Maxwell, Marcus Stoinis, Matthew Wade, Pat Cummins, Mitchell Starc, Adam Zampa, Josh Hazlewood, ये ऑस्ट्रेलिया की टीम है। तो यहाँ पर मेरी वही प्रेडिक्शन है कि जो भी टीम चेज करेगी कहीं ना कहीं वो जीत के जा सकती है और कहीं ना कहीं पलड़ा भारी है किसका, ऑस्ट्रेलिया का। हालांकि बात करें उसकी इमोशनल बेस पे तो उस पर न्यूजीलैंड कर सकता है मात्र, परंतु ऑस्ट्रेलिया को आज तक न्यूजीलैंड ने कभी नहीं हराया, तो कहीं ना कहीं मेंटल ऑस्ट्रेलिया इन पर हावी रहेगा। तो परंतु अगर न्यूजीलैंड ने अपने मेंटल बैरियर और अपनी प्लानिंग पर और गलतियां नहीं करी जैसे वो पूरे टूर्नामेंट में करते आए कि उन्होंने गलतियां बिल्कुल नहीं करी, बिल्कुल प्लानिंग उनकी एग्जीक्यूट होती हैं, अगर उस हिसाब से गए तो न्यूजीलैंड जरूर मैच निकाल सकता है। I think काफ़ी अच्छा मुकाबला हो, वन साइड ना हो। और comment बॉक्स में बताएं कोई क्वेश्चन आपका पूरे आईसीसी टूर्नामेंट के हिसाब से T20 world cup जो हुआ है उसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन हो comment बॉक्स में जरूर पूछें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।